मैं रेखा शर्मा आपके यूट्यूब चैनल लाइव विद रेखा शर्मा में आप सबका स्वागत करती हूँ होप आप अच्छे होंगे सौस्त होंगे मस्त होंगे और अच्छा वाला टाइम स्पेंट कर रहे होंगे दोस्तो दोस्तो कई विवर्स में से बात करते हैं फोन पे वैसे कि भई मुझे आपका चैनल नहीं मिलता कुछ भी हो तो मैं आपको बता देती हूँ आप अगर लाइफ विद रेखा शर्मा चैनल क्लिक करेंगे उसमें मेरी सारी वीडियोज आ जाएंगी और आप उन सब वीडियोज को देख सकते हो दोस्तो चैनल का नाम मैं एक बार फिर बता देती हूँ लाइफ विद रेखा शर्मा ठीक है दोस्तो अब आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी अगर आपने आपको मेरी वीडियो देखनी है तो वो अराम से मिल जाएगी आप चैनल को सर्च कीजिए और सारी वीडियोज इसमें आ साधिस्ट आलू के कोफते यहाँ पर मैंने दो आलू ले लिये हैं और उनको कर दिया है अच्छी तरह मैश irgendwas करने के बाद इसमें मैंने एक कड़ची डाल दिया है बेसन और एक बड़ा प्याज अड़ कर दिया है और उसके बाद आपने इसमें सारे मसाले अड़ कर देने ह जो आप पसंद करते हो, हरी मिर्च, लाल मिर्च, हल्दी, नमक, चाट मसाला, धनिया, गरम मसाला, सब मसाले आपने एड़ कर देने हैं, इस तरह मिक्सचर को मिक्स करके अच्छी तरह आपने डो बना लेना है, डो बना के ऐसे गोल गोल आपने आलू के कोफते बना लेने हैं आपने कडाई ले लेनी है कडाई में तेल डाल देना है और उसमें सारे जो कोफते आलू के आपने बनाए हैं वो इसमें डाल देने हैं और अच्छी तरह इनको फ्राई कर लेना है पहले तो तेज गैस में फिर सिम गैस में यहां पर बन गए आलू के कोफते गर्मा गरम आलू के कोफते ये सबजी बनानी इतनी इजी है कि देखे सब घर में आलू तो पड़ाई होते हैं और कोई सबजी समझ ना है तो ये आप फटाफट बना सकते हैं आलू के कौफतों की सबजी बहुत टेस्टी लगती है क्रेवी के लिए आपने कडाई लेनी है कडाई में जीरा डाल देना है जीरा डालने के बाद आपने उसमें डाल देना है मैश किया हुआ प्याज मैंने यहाँ पर दो मीडियम प्याज लिये हैं और उनको कर देना है अच्छी तरह mix और अच्छी तरह इसको भून लेना है भूनने के बाद आपने इसमें देखिए यहाँ पर यह अच्छी तरह भून गया है और अच्छी तरह भूनने के बाद आपने इसमें कर देना है डैट टमाटर को देखें यहां पर मैंने कर दिया है टमाटर डैड टमाटर डैड करने के बाद आपने उसको अच्छी तरह भून लेना है सिम गैस में ताकि ये धीरे धीरे भुने और उसके भुनने के बाद आपने फिर यहां पर मसाले डालने हैं जो आपने कोफतों में मसाले डाले थे ना वो सब ऐसे इसमें आड़ कर देने हैं तो आड़ करने के बाद जब इसमें आपने मिक्स कर देना है पानी अलका सा पानी मिक्स करना है ताकि हमारा मसाला जले ना और हमने गैस सिम करके इसको हिलाते जाना है ताकि हमारा मसाला जले नहीं और उसके बाद आपने कर देना है पानी एड़ मैंने यहाँ पर दो गिलास पानी एड़ किया है पानी एड़ करने के बाद इसको आपने हिलाते हिलाते की ग्रेवी अच्छी तरह उबल जाए कच्ची ना रहे उबल उबल के जब उबल जाए तो उसमें आपने डाल देने है अपने आलू के स्वादिस्ट कोफते फ्रेंड्स आप ऐसा तो ना करें कि भई ग्रेवी आप ना बना और कोफतों कोई खा जाओ तो उसके बाद आप एड करिए कोफते और बन गई आपकी स्वादिस्ट सब जी आपने फिर इसको ना सिम गैस में धक्के रख देनी है ग्रेवी फिर ये अपने आप अच्छी तरह बन जाएगी आपके ये आलू वाले कोफते देखें सिम गैस में मैंने धक्कन लगा दिया है और ये देखिए अब कित्ते स्वादिस्ट बन गए ये आलू के कोफते बन गए यहाँ आप अराम से कोई सबजी ना हो तो इसको बना सकते हो और इसमें मैंने गार्निश कर दिया है हरा धनिया और काजू डाल कर अब देखिए पूरे रेस्टोरेंट का स्टाइल बन गया रेस्टोरेंट की सबजी लग रही है ना फ्रेंट्स कितनी अच्छी इसी के साथ मैं ये वीडियो यहीं समाप्त करती हूँ अगली वीडियो में आप से फिर मुलाकात होगी अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक कीजिए शेयर कीजिए और अगर आप मेरे चैनल पे नए नए हो तो मेरे चैनल को अपने चैनल को सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों इसी के साथ मैं यहां करती हूँ बाई बाई फ्रेंड्स बाई बाई एंड टेक क्याई